Good morning, good morning all of you. तो अब क्या करने वाले सर, अब बात करेंगे हम नवंबर 2023 का Question Paper. और Question Paper का जो सॉल्यूशन है वो मेरे हिसाब से नहीं है, वो आईसीएआई के हिसाब से है। तो अच्छी बात है कि सजेस्टेड मेरे सामने है और मैं सजेस्टेड के हिसाब से ही डिस्कस करूँगा नवंबर 2023। ठीक है। अ, सर क्वेश्चन नए थे कि नए नहीं थे, अब वो तो पता लग ही जाएगा जो पढ़ा है उससे। बाकी हाँ, एक दो क्वेश्चन मुझे डिस्कशन करना चाहिए। एक फॉरेक्स का मुझे अच्छा क्वेश्चन नजर आया, एक एपीटी का तो क्वेश्चन टोटली गलत है और वही गलत क्वेश्चन, तो एक एपीटी का क्वेश्चन है जिसमें थोड़ी सी समस्या है। समस्या है क्या, कॉन्सेप्चुअल गलत है। एक फॉरेक्स का क्वेश्चन डाला है, एक डेरिवेटिव का जिसमें बाइनोमियल और रिस्क न्यूट्रल दो चीज पूछ ली, उस मैटर पर मैं डिस्कस करूँगा, हालाँकि ये क्लास में डिस्कशन हो चुका था। और इसके अलावा एक इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का क्वेश्चन डाला हुआ है, हालाँकि उसमें भी कुछ स्पेशल नहीं है, थियोरेटिकल पार्ट ज़्यादा आ गया था, तो फिर भी डिस्कशन कर लेते हैं। यस, तो अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर 1 की, हाँ जी, सजेस्टेड का मैं आपको दे देता हूँ विथ सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 1, तो क्वेश्चन नंबर 1 करे क्या, टोटली छोड़ दो। क्वेश्चन नंबर 1 हमें नहीं करना है। क्यों सर? क्योंकि ऑलरेडी बड़े सारे क्वेश्चन हैं हमारी बुक में। इस क्वेश्चन में ऐसी कोई खास बात नहीं थी कि आपसे नहीं बनता, 100% ये क्वेश्चन आपसे बनेगा ही बनेगा। ये वाला क्वेश्चन है जिसने बच्चों को परेशान किया है, क्वेश्चन नंबर 1 बी। 1 बी मुझे डिस्कशन करना पड़ेगा। पढ़े एक बार। ओके, तो सर 1 बी देख, मतलब an investor has categorize all the available stock in the market into following types. जितने भी अवेलेबल स्टॉक्स थे, जितने भी स्टॉक्स थे मार्केट में, उनको उन्होंने टाइप में बांट दिया है, कैटेगरी में बांट दिया, एंड एस्टिमेट उनका वेट्स भी दे दिया। हाँ सर, इस टाइप का क्वेश्चन तो हमने एपीटी में किया हुआ है, यस, पर ये दो क्वेश्चन को मिक्स करके वो मैं समझा रहा हूँ। तो जितने भी स्टॉक्स थे उन्होंने चार कैटेगरी में बांटा है, ठीक है, और उनका वेट बता दिया इन द मार्केट इंडेक्स, उनका वेट्स भी बता दिया। Further the sensitivity of return, sir sensitivity का मतलब क्या होता है? बीटा।
ओके, बीटा बताया। अब this category of stocks of two factor, दो फैक्टर दिए, एक फैक्टर का नाम है इन्फ्लेशन और एक फैक्टर का नाम है स्टॉक मार्केट। ठीक है, अब यार दिक्कत क्या है, यहाँ फैक्टर रिस्क प्रीमियम देना था और बीटा देना था, तो एपीटी हमको समझ में आता। इन्होंने चार कैटेगरी में बांटा है, ठीक है भैया एग्री हूँ, वेट्स भी दे दिया है, बीटा दिया या रिस्क प्रीमियम देता तो मजा आता, यहाँ रिस्क प्रीमियम नहीं दिया। दूसरा फैक्टर उसका बीटा और रिस्क प्रीमियम देना था, रिस्क प्रीमियम नहीं दिया। अगर रिस्क प्रीमियम दिया होता ना तो मालूम है, अगर ये ना दिया होता, इसकी जगह फैक्टर रिस्क प्रीमियम दिया होता तो मैं स्मॉल कैप का कैसे निकालता, मैं ऐसे निकालता। एपीटी का equation R F plus F R P one into beta one plus F R P two into beta two. Beta तो मिल गया दोनों का, पर F R P factor risk premium नहीं दिया। ठीक है, अगर एपीटी की बात करूं, एपीटी का हमको इक्वेशन मालूम है कि एपीटी के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न का फॉर्मूला है। मैं क्या करता, मेरी बात समझो, पहले मेरी बात समझो मैं क्या करता। मैं रिस्क, इस क्वेश्चन को जब मैंने देखा ना तो मैं रिस्क प्रीमियम ढूँढने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि बीटा दिया बस रिस्क प्रीमियम दे तो मैं, मैं क्या करता मालूम है, मैं एपीटी के हिसाब से इसका, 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 इसका इंडिविजुअल रिटर्न निकालता और उसका वेटेड एवरेज निकालता तो मेरा मार्केट का निकल जाता। अभी मुझे नहीं मालूम कि आगे क्वेश्चन क्या पूछ रहा हूं, पर जो क्वेश्चन था वो ऐसा ही। इस क्वेश्चन में एक ही समस्या थी कि उसने फैक्टर रिस्क प्रीमियम ना देकर ये बोला है कि देखो हमारा अनुमान था कि इन्फ्लेशन होगा फोर, इसका तो जीरो है तो इस पे मैटर पे बात नहीं करूंगा। हमारा अनुमान था कि इन्फ्लेशन होगा 4.50, पर एक्चुअल में इन्फ्लेशन हो गया 6, तो इन्फ्लेशन बढ़ गया 1.5%। यही तो रिस्क है, जो सोचा था से ज्यादा हो गया, तो वो जो रिस्क प्रीमियम है उसको उसने रिस्क प्रीमियम बोला। जो सोचा था, जो अनुमान था उससे ज्यादा हो गया, तो उसने उसको रिस्क प्रीमियम बोला। और जब मैंने आपको एक्चुअल में क्लास करवाया हूँ, रेगुलर क्लास हो चाहे एग्जाम ओरिएंटेड, जब एपीटी पढ़ाया हूँ तो मैंने बोला ये गलत है, मैं अब बाल की खाल नहीं निकालना चाहता। ठीक है सर, जैसा आईसीएआई करवाया वैसे करवाओ सर। बाकी जिन्होंने क्लास देखो कि क्लास जब देखा देखोगे तो आपको पता लगेगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। सर साढ़े सात परसेंट, अभी देखने का टाइम नहीं है। आर एफ दिया साढ़े सात और दो डेसिमल प्लेसेस तक राउंडेड ऑफ करना है। Okay, you are required to calculate expected return. ये वाला पॉइंट तो भगवान कसम कर ही नहीं सकता कोई। Expected return on the market index for both factors.
Expected return on the market factor, factor one, factor two, expected return on the market index, market index का एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या होगा दोनों फैक्टर का। ये वाला point, expected return on the market index. Sir क्या कहना चाहता है ये मेरे समझ में नहीं आया। आईसीएआई ने बड़ा अच्छा काम किया, बोले एक्सपेक्टेड तो ये है ना, एक्चुअल को भूल जाइए। बोले फैक्टर वन में एक्सपेक्टेड क्या है, बोले 6.7 भी हो सकता है, ये स्मॉल कैप का है। बोले हमें, हम तो मार्केट का पूछ रहे हैं ना भाई। तो बोले एक्सपेक्टेड रिटर्न इन्फ्लेशन का, इन्फ्लेशन का एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब देखो कैसे इन्फ्लेशन की वजह से एक्सपेक्टेड रिटर्न 6.70 भी हो सकता है, 4.5 भी हो सकता है, 6.75 भी हो सकता है और 7 भी हो सकता है। ये स्मॉल कैप का हो गया, ये, अ, मीडियम कैप का, ये लार्ज कैप का, ये फ्लेक्सी कैप का। और बोले आप जब इनको वेटेड एवरेज करोगे तो जो आएगा वो आएगा मार्केट का रिटर्न। किस फैक्टर का? फैक्टर वन का। उन्होंने कुछ नहीं किया सर, ये जो अनुमानित था इन्फ्लेशन उसको उन्होंने वेट से मल्टीप्लाई कर दिया और उसका नाम दिया expected return on the market index for inflation, factor one. Okay, तो सर ये, ये फैक्टर वन का और ये फैक्टर टू का, तो मुझे ज़्यादा नहीं समझ। ओके ठीक है सर, तो ये इस पॉइंट की वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। ये मांग क्या रहा भाई, कुछ लोगों का ऐसा लग रहा कि ये तो सी ए पी एम मांग रहा तो सी ए पी एम डाल दिया, मतलब सबने अपनी अपनी ए पी टी के हिसाब से रिटर्न निकाल लिया, सी ए पी एम के हिसाब से, मतलब छोड़ो अब क्या करना है इसमें, रट्टा मारना पड़ेगा, ये वाला पॉइंट मैं नहीं समझा सकता। कुछ नहीं करना है सर, इससे मल्टीप्लाई करना, इसको तो एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ मार्केट निकल गया फैक्टर वन का, और सर यहाँ बीटा से मल्टीप्लाई करना है, इसका तो एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल गया स्टॉक मार्केट। ठीक है, दूसरा point number two, expected return on the market index under arbitrage pricing theory, APT के हिसाब से चाहिए। एपीटी का सबको मालूम है equation, R F plus factor risk premium one into beta one, factor risk premium into beta. अब मैंने ना क्या किया, आईसीएआई ने क्या किया, उसका प्रेजेंटेशन है आपके सामने, मैं लॉजिक के साथ बात कर रहा हूँ, हालाँकि पूरी तरह से सही नहीं है। मैं अलग-अलग स्मॉल कैप के स्टॉक्स का मीडियम कैप्स, लार्ज कैप और फ्लेक्सी कैप्स का अलग-अलग रिटर्न निकाल रहा हूँ, फिर वेट जो दिया उसके हिसाब से। क्या मुझे आर एफ पता है? Yes sir. Factor risk premium नहीं मालूम, और फैक्टर रिस्क प्रीमियम ऐसे निकला, अनुमान था कि 6.7 और हुआ भी 6.7, मतलब कोई रिस्क प्रीमियम हुआ ही नहीं, तो उन्होंने जीरो लिया।
अच्छा zero into one point two, अब यहाँ देखो अच्छे से सर, हमने सोचा था कि इन्फ्लेशन होगा 4.5%, लेकिन हुआ सर 6, तो कितने से ज्यादा हो गया 1.5 से। इसको बोला एक्चुअल माइनस एक्सपेक्टेड को वो बोल रहा फैक्टर रिस्क प्रीमियम। ओहो, यहाँ की बात करो, कितना सोचा था 10, कितना साढ़े दस, मतलब कितने से बढ़ा 0.5%। तो ये क्या आएगा, ये है zero into one point two, point five into point eight. तो ये स्मॉल कैप का एपीटी के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न निकलेगा। ऐसे मीडियम कैप का भी 1.5 इंटू 1.75 और 1 इंटू 9। इस तरह से मैंने हर एक स्टॉक का एपीटी के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लिया। ठीक, अब उसने मांगा किसका है सर, मार्केट इंडेक्स का, तो वेट दे दिया, ये तो सर हमको आता है, और आंसर आया 9.03%। सर इसको हम टेबल में कर सकते कि कर लेना जैसे आईसीएआई किया, कोई दिक्कत की बात। फिर उनका कहना कि मान लो अगर ये वेट नहीं होते, अगर जो वेट्स होता वो 25% इक्वली होता, मतलब डिवाइडेड बाय 4, तो आंसर क्या आता, तो फिर मेरा एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो आता 9.16। मतलब पहले मैंने एपीटी से इंडिविजुअल मार्केट कैप का रिटर्न निकाल लिया और फिर वेटेड एवरेज कर दिया। ओके, तो ये आ गया 9.03, और अगर हम इक्वल वेट दे दे तो 9.16, तो हमारे लिए ज्यादा अच्छा क्या इक्वल वेट, आंसर ज्यादा आ रहा। इस क्वेश्चन में क्या रटने वाला था, स्पेशली जो रटने वाला था वो तो पहला ही पॉइंट था, दूसरा तो कैसे भी मैनेजेबल है। हालाँकि मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि हर पॉइंट रटने वाला, आप मेरी रेगुलर क्लास देखिए, पर चलो मैनेजेबल है। फर्स्ट वाले पॉइंट में मुझे ज़्यादा बात है। ओके, बाकी थियोरी है तो वो कर लोगे। आईसीएआई ने ऐसा प्रेजेंटेशन किया, एक ही कर रहा है, मैंने एक लाइन में कर दिया, वो टेबल में कर रहा है। ओके, बाकी आंसर जो हमको चाहिए था वो मिल गया। ठीक है, इसका कॉपी मैंने आपको दे दिया हूँ, तो आप चेक कर लोगे। अब देखो यार, वैसे मैं थ्योरी डिस्कस करने के लिए नहीं आया हूँ, पर देखो सिक्योरिटाइजेशन में क्या अ, समस्याएँ है, तो टैक्सेशन है और डॉक्यूमेंटेशन सही ढंग से नहीं है, उसी में से एक है सिक्योरिटाइजेशन इंडिया में क्यों सक्सेसफुल नहीं है, तो उसके पीछे है कि lack of existing of well debt market India का बहुत अच्छा नहीं। एक पॉइंट है टैक्सेशन, अकाउंटिंग और डॉक्यूमेंटेशन स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, और उसी में एक था इनएडिक्वेट डेट मार्केट। अब इसमें पूछ क्या रहा, पूछ क्या रहा कि यार इनएडिक्वेट डेट मार्केट एक वजह है सिक्योरिटाइजेशन, क्या क्या ये सही है? सही है तो एक्सप्लेन कीजिए।
और साथ में अदर प्रॉब्लम भी बताइए। तो ठीक है, कुछ नहीं करना था सर, वाले पॉइंट लिखना था। हालाँकि मुझे जब मैं अदर पॉइंट भी बताइए वो नहीं पढ़ता तो मुझे क्या करना था, lack of standardize, sorry ineffective, कहाँ गया भाई, सर आगे होगा, इनएडिक्वेट डेट मार्केट लिख देता मैं, पढ़ लेना भाई। क्वेश्चन नंबर टू, इस क्वेश्चन की मैं बात करूँ, ये मुझे समझाना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर टू सर कहाँ का क्वेश्चन आया था? क्वेश्चन नंबर टू जो था वो आया था डेरिवेटिव, और इस क्वेश्चन ने बवाल मचा। हर एक टीचर के पर्टिकुलर वीडियोस इस क्वेश्चन पे आ रहे थे कि आईसीएआई आप ऐसे कैसे कर सकते। और मैंने भी शायद लाइव क्लासेस या आपसे जब डिस्कशन हुआ था, गूगल मीट हुआ था, तो भी मैंने आपके साथ डिस्कशन किया था कि इस क्वेश्चन में ऐसा नहीं करना चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चंस को इसमें, बहुत सारे बच्चों को इस क्वेश्चन पे जीरो नंबर मिला, बहुत सारे क्वेश्चन बच्चों को इस क्वेश्चन पे चार नंबर मिला। आठ नंबर का क्वेश्चन था वन और टू पॉइंट, एक बार पढ़े तो क्या बोल रहा है। Following is the information available pertaining to share of Omni Limited. Okay, current market price है 420, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस, स्ट्राइक प्राइस है साढ़े चार सौ, मैक्सिमम प्राइस दे रखा है, मतलब सर अपर प्राइस है, लोअर प्राइस है और कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग है, और उसका फैक्टर भी देखिए, इससे अच्छा आसान क्वेश्चन दिख नहीं रहा होगा। सर साफ साफ बात है कि ये बाइनोमियल का क्वेश्चन है, एग्जैक्टली बाइनोमियल का ही क्वेश्चन। लिखा calculate the three month call option, call option, call option, call option, 450 से ऊपर जाएगा तो कॉल ऑप्शन, कॉल ऑप्शन का वैल्यू निकालना है, पीरियड कितना है three month, by using binomial model. और जैसे ही बाइनोमियल मॉडल आता है तो बाइनोमियल भर बोला, तो मैंने क्या कहा था, अगर बाइनोमियल भर बोला है तो रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी लगा लेना। देखो बाइनोमियल मॉडल में तीन अप्रोच है, एक डेल्टा हेजिंग है वो जो मैंने करवाया हूँ, एक रिस्क न्यूट्रल है और एक रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो है, उसका कोई क्वेश्चन नहीं है तो मैंने नहीं भी करवाया होगा, मान लेते हैं, पर दो अप्रोच तो आपको पता है। एक कौन सा सर, एक है रिस्क न्यूट्रल जो हम करते ही करते हैं, और एक कौन सा, और सर एक डेल्टा हेजिंग। डेल्टा हेजिंग का एक ही क्वेश्चन है मिस्टर दयाल वाला, तो उस क्वेश्चन की मैं बात ना करूँ। इट मीन्स अगर बायोनोमियल आया तो हम रिस्क न्यूट्रल से कर लेते, दैट्स इट, यही तो मैंने पढ़ाया था। लेकिन हद तो तब होती है, बोलता है आप वैल्यू ऑफ कॉल निकालिए बाइनोमियल मेथड से भी और रिस्क न्यूट्रल मेथड से भी। अब बच्चों का दिमाग घूम गया।
क्योंकि मैंने और मैंने क्या जनरली ऐसे ही होता है कि बाइनोमियल बोला तो हम रिस्क न्यूट्रल से हम आंसर निकालते हैं, लेकिन यहाँ तो बच्चों का दिमाग घूम गया। अगर हम यहाँ रिस्क न्यूट्रल से निकाल देंगे तो यहाँ किससे निकालेंगे? यहाँ थोड़ा सा दिमाग यूज करना चाहिए था, वो मुझे बोलना अच्छा लग रहा है, एग्जाम में ऐसा होता नहीं है, टाइम ही नहीं है और बच्चा सोच नहीं पाता, पर बट मैं होता क्योंकि स्पेसिफिकली रिस्क न्यूट्रल बोला है तो रिस्क न्यूट्रल तो मैं इसमें लगाता ही लगाता, रिस्क न्यूट्रल सबको आता है। अब बचा यार, अब बाइनोमियल मेथड में बचा क्या सर? दो और बचे हैं, डेल्टा हेजिंग और रेप्लिकेटिंग। मैं इसमें डेल्टा हेजिंग लगा देता। भाई रिस्क न्यूट्रल के लिए बोला तो इसमें तो रिस्क न्यूट्रल ही लगना था। आर याद है वो formula, R minus D U minus D, ये रिस्क न्यूट्रल है, ये हम सबको आता है। और इसमें क्या लगा था? Delta hedging. It means sir binomial का मतलब डेल्टा हेजिंग ही होता है। अब ये मानना पड़ेगा भाई, बाइनोमियल बोलना तो डेल्टा हेजिंग से करना है। और वैसे ना इसमें दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि उसने रिस्क न्यूट्रल से भी बोला, बाइनोमियल से भी बोला, इसलिए फंस गए बच्चे। तो अभी इस क्वेश्चन के बाद से एक बात समझ में आई यार जब रिस्क न्यूट्रल साफ साफ बोलेगा तो रिस्क न्यूट्रल लगाएँगे, जब कुछ भी नहीं बोला तो हम बाइनोमियल लगाएँगे। बाइनोमियल मतलब डेल्टा हेजिंग लगाएँगे। डेल्टा हेजिंग पर प्रैक्टिस चाहिए। Calculate value under both the model. पर फिर से मैं बोल रहा हूं सिर्फ ये एकमात्र क्वेश्चन है, नहीं तो साफ साफ जितने भी क्वेश्चन हमारे पास है, जितने भी बुक्स में आए हैं, साफ साफ लिखा रहता है रिस्क न्यूट्रल से करना है तो हम रिस्क न्यूट्रल से करते हैं। टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल हमेशा रिस्क न्यूट्रल से ही होता है, डेल्टा हेजिंग से नहीं होता है। तो टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल के मैटर पे हम बात नहीं करेंगे, वो रिस्क न्यूट्रल। अब सिंगल पीरियड बाइनोमियल मॉडल बोलेगा सिंगल पीरियड, तो सिंगल पीरियड बाइनोमियल में क्वेश्चन में साफ साफ लिखा रहता है रिस्क न्यूट्रल से करना, तो हम रिस्क न्यूट्रल से करते हैं। और अगर बाइनोमियल भी दिया है तो हम रिस्क न्यूट्रल से ही कर देते हैं। किसी भी एक मेथड से करना है तो रिस्क न्यूट्रल आसान पड़ता है, लेकिन रिस्क न्यूट्रल के साथ बाइनोमियल ऐसा करके लिखा है तो भैया बात बिल्कुल साफ है कि आपको दो मेथड यूज करना पड़ेगा। रिस्क न्यूट्रल लिखा हुआ तो आपको डेल्टा हेजिंग लगाना पड़ेगा और बताना है कि दोनों के वैल्यूएशन में क्या अंतर है। ठीक है, पहले बाइनोमियल, उसके लिए हम बाइनोमियल ट्री बनाते थे, याद है बाइनोमियल ट्री। डेल्टा हेजिंग की मैं बात करूं, डेल्टा निकालना था। डेल्टा कैसे निकालते थे सर हम ना, सबसे पहले हम प्राइस लिखते थे एक बाइनोमियल ट्री 420, याद है? हाँ सर। और ऐसा एरो बना, सॉरी एरो बना देते थे, और यहाँ अपर प्राइस लिखते थे 525, और यहाँ कितना लिखते थे सर, यहाँ लिखते थे हम लोग 378, और फिर उसके बाद सर हम एक्सरसाइज प्राइस भी लिखते थे, और एक्सरसाइज प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस 450 और ऑप्शन कौन सा है, कॉल, तो यहाँ लिखते थे हम सी यू और यहाँ लिखते थे सी डी, सी डी तो जीरो आएगा, सी यू की बात कर लेते थे पाँच सौ पचास, पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पच्चीस माइनस पचास, तो ये आ गया सेवेंटी फाइव। और फिर हमने क्या difference in price and difference in call option. यार शेयर ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज होगा, पचहत्तर माइनस जीरो डिवाइडेड बाय पाँच सौ पच्चीस माइनस तीन सौ अठहत्तर। तो हम क्या निकालते थे, हम सबसे पहले निकालते थे डेल्टा ऑफ कॉल। आईसी, ये उल्टा फॉर्मूला लिख दिया है, फॉर्मूला ऐसा डेल्टा निकालते थे। और कैसे निकालते थे, ये पचहत्तर माइनस जीरो मतलब शेयर के प्राइस होने से, शेयर के प्राइस, शेयर प्राइस के चेंज होने से ऑप्शन की वैल्यू में क्या चेंज होता है, ठीक है। और ये डेल्टा निकलता था, और डेल्टा निकलता था point one five, delta of call. और पॉइंट वन फाइव का मतलब क्या होता है सर, पॉइंट वन फाइव का मतलब होता था हम रिस्क फ्री पोर्टफोलियो बनाते थे, याद है पोर्टफोलियो, पूरा डेल्टा हेजिंग तो डिस्कशन नहीं कर पाऊंगा। और उसमें हम क्या बोलते थे, उसमें हम बोलते थे सर हमने राइट किया है वन कॉल, और बच्चों ने पूछा था राइट ही क्यों, तो मैंने कहा राइट ही लेना है, राइट किया है वन कॉल। हमको डर किस बात का सर, प्राइस बढ़ा तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा ना सर, हमको डर ये था कि कहीं शेयर का प्राइस बढ़ ना जाए, अगर हमने, क्योंकि हमने राइट किया है तो सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज कर दे। तो भाई एक काम करो ना, जब राइट किया है वन कॉल और आपको डर है कि शेयर का प्राइस बढ़ ना जाए तो शेयर ही खरीद के रख लो। तो हम राइट करेंगे वन कॉल और उसको रिस्क फ्री बनाने के लिए हेज तो हम बाय कर लेंगे आज ही point one five, point five one share. हालांकि यहाँ फ्रैक्शन आया था, पूरा लेते तो ज्यादा मजा आता। ओके, फिर राइट किया वन कॉल और बाय किया पॉइंट वन फाइव से, पॉइंट फाइव वन से। अब सर शेयर का प्राइस 325 भी हो सकता था, 378 भी हो सकता था, हो सकता था। हम क्या निकाल रहे हैं, हम निकाल रहे हैं कैश फ्लो ऑन मैच्योरिटी। अगर 525 होता है तो सामने वाला कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा और हमें 75 देना पड़ेगा, करवाया हूं यार। और 378 होता है तो कॉल ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। और जो हमारे पास शेयर था, कितना शेयर था सर, 0.51। अगर 525 होता तो हम शेयर बेच देंगे, हालांकि यहाँ 8 आना चाहिए था, सॉरी यहाँ 8 5 है, मैंने राउंड राउंड ऑफ कर लिया। हालांकि मैं यहाँ सही लेता ना 4 डिजिट तक, ऐसा बोला कि 4 डिजिट तक लेना, ऐसा कुछ बोला नहीं, खैर काम काम की बात। तो सर ये कैश तो ऑन मैच्योरिटी आया, ठीक है, कि यार मैच्योरिटी को इतना पैसा मुझे मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है भैया, लेकिन उसके लिए इन सब ये पैसा मिलेगा ही मिलेगा, चाहे शेयर का प्राइस 525 हो जाए, चाहे 378 हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन भैया उसके लिए आज शेयर खरीदना पड़ेगा ना। आपको मालूम है 192.78 मिलेगा, पर आज शेयर खरीदना पड़ेगा। कितना शेयर खरीदना पड़ेगा? 0.51। आज शेयर की कीमत कितनी है? 420, तो बोलो आज शेयर खरीदना पड़ेगा। और ये कब का कैश आउटफ्लो सर? ये आज, तो 192.78 कब आने वाला है सर? 3 महीने बाद, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू। तो इतना पैसा आज मुझे मिलेगा, पर आज मुझे लगेगा और इतना तो मुझे मिल जाएगा। कब मिलेगा मुझे सर? ये मिलेगा मुझे 3 महीने बाद, उसका प्रेजेंट वैल्यू। सर जो भी डिफरेंस है वह हम प्रीमियम के रूप में वसूल करने के सामने वाले से। कॉन्सेप्ट लॉजिक समझा चुका हूँ। इतना पैसा लगने वाला है, इतना पैसा ऑलरेडी हमें मिलना ही मिलना है, तो बचा हुआ पैसा हम प्रीमियम के रूप में वसूल करेंगे। 25 पॉइंट डेल्टा है। और रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच में R minus D U minus D. और सर डी कैसे निकलता है देख लो, 378 डिवाइडेड बाय 420 पॉइंट नाइन। और यू कैसे निकलेगा? 525 डिवाइडेड बाय 420, 1.25। ख्याल से ये तो हो जाएगा। सर पी निकल गया, डी निकल गया, और फिर हम इसमें लिख देंगे और ये वैल्यू हो जाएगा 25.24। हद तो बच्चों ने तब कर दिया, बोलते सर वो ना प्रोबेबिलिटी का ये वाला फॉर्मूला लगाता है और आप तो ये वाला लगाते हो, इसलिए शायद काट दिया होगा। ऐसे बहुत सारे बच्चे जिसको पूरा 4 नंबर मिला इस फॉर्मूले। ये फॉर्मूला गलत नहीं है, ये और ये एक ही तो है भाई, किन नजरों से देख रहे हो आप भाई? मैं थ्री प्लस टू लिखूं या टू प्लस थ्री लिखूं क्या काट देगा? मतलब यार आपने हद कर दिया बेवकूफी। अगर आप बच्चे बोल रहे हैं सर इस वजह से काटा, इस फॉर्मूले की वजह से, मैं बहुत सारी आंसर शीट आपको बता दूंगा, पूरा 4 नंबर का 4 नंबर मिला है। हाथ जोड़ के विनती है, ये सब जो बच्चे फैलाते हैं ना, नहीं यही तो फॉर्मूला, ये कहाँ से आया पता भी है? कुछ भी बात करते हो यार। इसका डेरिवेशन करवाया हूं मैंने आपको। हाँ, अगर आप एक एक अक्षर रट रट्टा मार सकते हो तो धन्य हो आप, फिर तो आप रैंक होल्डर, ठीक है। मैं नहीं मार सकता, ये एक ही बात है जो बोल रहा है, जो इन इसमें और इसमें जिनको अलग नजर आ रहा है, महान हो आप, फिर मैं कुछ नहीं कर सकता, ठीक है।
हालाँकि इसका भी मैं समझा चुका हूँ बहुत अच्छे से। खैर मुझे ये सब बातों में नहीं पढ़ना है। आंसर आ रहा है ट्वेंटी फाइव पॉइंट कुछ कुछ देख, ट्वेंटी फाइव पॉइंट। सर दोनों डेल्टा हेजिंग में और रिस्क न्यूट्रल में क्या अंतर है, लिख देना, दोनों से आंसर एक ही आएगा। डेल्टा हेजिंग में हम ऐसा पोर्टफोलियो बनाते हैं जिसमें हम रिस्क फ्री पोर्टफोलियो बनाते हैं। अब वही चीज़ें लिखा हुआ है उन्होंने रिस्क फ्री पोर्टफोलियो में। सर और sir risk neutral, risk neutral में हम ये मान के चलते कि रिस्क है ही नहीं है। हम कहते हैं कि अगर हम स्टॉक में पैसा लगाए और एक नो आर्बिट्रेज वाला, हम ये तो मैंने समझाया हूँ, नो आर्बिट्रेज वाला हम एक ऐसा ऐसी स्ट्रेटजी बनाते हैं जिसमें हम नो आर्बिट्रेज वाली सिचुएशन क्रिएट करते हैं। वही बताया, इंडिपेंडेंट रिस्क न्यूट्रल है मान के चलते हैं, थियोरी है। बाकी पहला वाला पार्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। इस क्वेश्चन से हमें सीखने की बात बस इतनी मिली कि अगर बायनोमियल आया तो डेल्टा हेजिंग से कर देना है। बायनोमियल और रिस्क न्यूट्रल दोनों आया तो वो कहना चाहता बायनोमियल मतलब डेल्टा हेजिंग। ये वाला क्वेश्चन भी अच्छा था पर ऐसा कुछ विशेष बात नहीं थी, पढ़ जरूर देता हूँ मैं। हाँ सर, म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है, आप भी जानते हो। देखा, mister has invested three different mutual fund, the following are the details of the date of investment एक छः और डिविडेंड मिल रहा थर्टी फर्स्ट, मतलब सर, और एन ए वी भी दिया। कितने दिन सर? जून से स्टार्ट कर, यस जून काउंट करूँ क्या दिन, जून का तीस, जुलाई, अगस्त, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, मार्च बचाना सर, तीन सौ चार दिन, तीन सौ चार दिन के इन्वेस्ट, उसमें डिविडेंड इतना मिला और एनएवी इतना हो गया, और एनएवी में इंक्रीज हुआ है बाईस हजार सात सौ सत्ताईस रुपये। It means देखा जाए सर तो हमारी इनकम कितने की, इनकम सर बारह हजार पाँच सौ की इनकम है डिविडेंड की, और एनएवी भी बढ़ गया बाईस हजार सात सौ सत्ताईस रुपये सत्ताईस, ये एनएवी बढ़ गया तो बारह हजार पाँच सौ ये और बाईस हजार सात सौ सत्ताईस तो sir total three five two two seven point इतनी इनकम हो रही है रुपीस में। अब परसेंटेज में ये बता दिया, पर ये तो पर एनम है, तो इसको 304 दिन में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो सर four point two two nine six two R divided by तो पैंसठ, फोर पॉइंट सिक्स, तो सर ये आ गया three point three five five two two, चार डिजिट बोला कि ऐसा परसेंटेज, ये परसेंटेज आया। ये जो इनकम है इसके बराबर है, तो बोलो कितना पैसा लगाया होगा, सिंपल है। तो सर ये आ गया three five two two seven point two divided by seven percentage. ये भगवान, दस लाख रुपया लगाया, दस लाख रुपया लगाया। The amount of investment made दस लाख रुपए, नंबर ऑफ यूनिट्स निकालना तो ग्यारह से डिवाइड कर देना, बन जाएगा ये क्वेश्चन। ये दस लाख रुपए, नंबर ऑफ यूनिट्स निकालना तो ग्यारह से डिवाइड करोगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन था, बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं आया था ये। और क्या पूछा है बताइए, कौन सी स्कीम में इन्वेस्ट करें, तो इसको देखना पड़ेगा आपको। सर सी से पैसा निकालो और ए से भी निकालो और बी में ज़्यादा रिटर्न है तो बी में इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। इसमें था क्या सोचने, से निकालिए, ए से निकालिए, लगाइए। सिंपल क्वेश्चन था। वेगा और रो क्या होता है? क्वेश्चन नंबर थ्री कट कर दीजिए। राइट शेयर्स का क्वेश्चन था और रिपीट ही हुआ, इसमें कुछ ऐसा कुछ राइट शेयर्स का बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, मैं डिस्कस नहीं करूँगा। सॉल्यूशन आपके पास है, समझ में आ जाएगा। मैं उन्हीं बातों पे बात, उन्हीं चीज़ों पे डिस्कस करूँगा जो थोड़ा नया दिख रहा हो। जैसे ये वाला क्वेश्चन है सर, ये क्वेश्चन कौन थ्री बी होगा सर, पता नहीं जो फॉरेक्स का क्वेश्चन आया। एक्चुअली ये क्वेश्चन है तो फॉरेक्स का, फॉरेक्स का क्वेश्चन आया था, बेहतरीन क्वेश्चन है। Okay sir, question number three B है, फॉरेक्स का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन, और ऑप्शन करेंसी ऑप्शन का क्वेश्चन था।
चलो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या खास बात है। <clears throat> यस सर, सर कोई जापानीज कंपनी है, ठीक है भाई, जापानीज कंपनी इंपोर्ट कर रही है सर, जापानीज कंपनी है और इंपोर्ट कर रही है मतलब पेबल है sir. Company wishes to know the और पेबल कितना है, dollar one million, one million dollar को पेमेंट करना है और पेमेंट कब करना है, तीन महीने के अंदर पेमेंट करना, ठीक है सर। The CFO of the company wishes to know the best strategy for protection against uncertainty. Simple सी बात है यार, डॉलर खरीदना पड़ेगा जापान वाले को, किस बात का डर है सर? डॉलर के बढ़ने का डर, दैट्स इट, डॉलर के बढ़ने का डर। For the payment that has to be made at the end of 3 months, financial team of the company has collected the following options for evaluation. Exchange rate quoted in forex market. Forex market मतलब वही बैंक बैंक। तो यार स्पॉट रेट दिया। अब सबसे पहली बात है कि ये क्या करेगा, रेट किसका दिया सर? रेट दिया डॉलर का, तो ये डॉलर खरीदेगा, दिक्कत क्या है? और खरीदेगा तो आस्क रेट और 3 मंथ फॉरवर्ड, बात खत्म। ऑप्शन 1 में कुछ था ही नहीं। ऑप्शन 1 में पहला है फॉरवर्ड कवर करोगे तो आपको वन फोर्टी ए फाइव के हिसाब से एक डॉलर खरीदना पड़ेगा, तो आपको 1 मिलियन डॉलर का पेमेंट करना पड़ेगा येन 145 मिलियन। इसमें कुछ था ही नहीं, फॉरवर्ड कवर में कुछ नहीं। Option 2, option market, currency option, option market rates for European option with 3 month expiry. देखो दो तरीके से आंसर आ सकते हैं कि आप ये सोचो यार जो भी पे ऑफ मिलेगा ग्रॉस पे ऑफ और जो भी रेट बढ़ेगा, वैसे करते नहीं है करेंसी ऑप्शन में। जब मैंने आपको करेंसी ऑप्शन करवाया हूँ तो मैंने एक बात आपसे बोला था यार आप फिजिकली डिलीवरी मान के, याद है मैंने आपको एक शब्द बोला है और याद नहीं है तो क्लास ओपन कीजिए और देखिए यार कॉल का मतलब क्या होता है। अगर मैंने कॉल बाय किया है तो वैसे तो यार मीनिंग एक्चुअल में क्या है प्रैक्टिकली सर, बढ़ेगा तो पे ऑफ मिलेगा नहीं, बुक का मीनिंग है राइट टू बाय, हमें खरीदने का अधिकार है। और पुट, अगर मैंने पुट का मतलब क्या, अगर मैंने पुट खरीदा है इसका मतलब सर, इसका मतलब हमें अधिकार है राइट टू सेल, ठीक है। समझ लो भाई आईसीएआई के हिसाब से करवा रहा हूँ, अपना एक्स्ट्रा दिमाग अगर चल रहा होगा तो आप अपने पास रखो, मैंने जैसे समझाया वैसे करो।
तो बोले कॉल और पुट दोनों है, दोनों का स्ट्राइक प्राइस है 145। सवाल है कि हम कॉल ऑप्शन खरीदेंगे या पुट ऑप्शन? सर यार हमें तो डॉलर खरीदना है ना, और हमें डर किस बात का कहीं प्राइस बढ़ ना जाए। प्राइस बढ़ेगा तो हमें इस रेट पे हम डॉलर खरीद, खरीद लेंगे, दैट्स इट। और सर प्राइस कम होगा तो कम में मिलेगा, पर हम कम का सोचे नहीं ना, हम एक्सरसाइज करेंगे तो हमको 145.20 के हिसाब से किसी भी हालत में मिलना ही मिलना। और प्रीमियम इतना देना पड़ेगा कॉल के लिए और पुट के लिए इतना देना पड़ेगा, ठीक है भैया। कॉल और पुट स्ट्राइक प्राइस 145.20 भी था और एक है 146 और प्रीमियम भी दिया हुआ है, ठीक है। दो स्ट्राइक प्राइस बताए, आगे कुछ तो बताएगा। और हमें अनुमान है कि प्राइस ये हो सकता है, अनुमान है। Suggest the best strategy for CFO of the Japanese company. पहले फॉरवर्ड हेज, तो फॉरवर्ड हेज में कुछ सोचने वाली बात नहीं थी। फॉरवर्ड हेज का आंसर है 145 दैट्स, और आईसीएआई ने भी वही 140 बाय 3 मंथ कॉल 145.2। हमने कॉल ऑप्शन खरीदा इस स्ट्राइक प्राइस पे नहीं, इस स्ट्राइक प्राइस 145.2। हमने कहा भाई अगर प्राइस बढ़ गया तो हम 145.20 के हिसाब से खरीद लेंगे। अनुमान क्या है, प्राइस कितना हमने बाय किया है, राइट टू बाय मतलब बैंक बेचेगा, यस 145.05। इससे वैसे कंपैरिजन होना नहीं चाहिए, इंस्टीट्यूट करता तो सुनो ध्यान से वो क्या कहना क्या चाहता। बोले देखो हमने जो कॉल खरीदा है, कॉल मतलब हमने डॉलर खरीदने का राइट है हमारे पास 145.20, हमारे पास अधिकार है कि हम डॉलर खरीद सकते 145.20। मार्केट में क्या रेट है 145.05, 145.05। ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं होगा, सॉरी। हाँ हमें ये अधिकार था, हम इस पे डॉलर खरीद, राइट बाय, ठीक। अगर प्राइस मान लो 146 हो जाता तो हम 146 में नहीं खरीदते, हम इतने में।
अगर प्राइस हमारा कम हो जाता 140 में होता तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं कर सकते, नहीं करते, हम 140 के हिसाब से खरीद लेते। अब इंस्टीट्यूट क्या बोल रहा है कि ये जो एक्सपेक्टेड प्राइस है, मान लो वही प्राइस मैच्योरिटी को हुआ और मैच्योरिटी को मार्केट में प्राइस भाई ये हो गया। सर ऐसा कहाँ लिखा है, ऐसा मान के क्वेश्चन बना कि मैच्योरिटी पर आज से तीन महीने बाद मान लो डॉलर का प्राइस ये हो गया, तो बताओ आप इस रेट पे डॉलर खरीदोगे कि इस रेट पे? सर हम सस्ते में खरीदेंगे, हम ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करेंगे। और इसलिए उसने इसको ले लिया कि तीन महीने बाद हम 145.05 के हिसाब से डॉलर खरीदें, हम ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेंगे। सर अगर वैसे हम डिफरेंस भी ले लेते तो भी चल जाता। और हमें क्या देना पड़ेगा सर? हमें देना पड़ेगा प्रीमियम। तो प्रीमियम कैसे निकाला है, कितने में बात हुई थी 145.20 और उस पर प्रीमियम कॉल ऑप्शन का प्रीमियम दिया हुआ है 1.76766 परसेंटेज, वो अलग ऐड हो जाएगा 2.4। तो हमें कितने का पड़ा, 147.4 का पड़ा। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन अच्छा था, तो ठीक है, आगे बढ़ा। यहाँ तक भी ना जैसे तैसे संभाल लेंगे। दिल अगर मेरा टूटा तो यहाँ टूटा, कहाँ टूटा भाई लिखा है, ये भी बात समझ में आती है, स्ट्रेटजी भी सही है। ये क्या बोलना चाहता है, हे भगवान, sell three month put sell option, कितना स्ट्राइक प्राइस है 145। अब मैं जरा पुट का सोच के देखता हूँ, 145.2। पुट कब खरीदते हैं? जब प्राइस कम होगा। और मैं ये हूँ और सामने वाले ने मुझसे पुट खरीदा है, तो सर वो हमको प्रीमियम देगा, वो हमको प्रीमियम देगा, ठीक है। और वो कब एक्सरसाइज करेगा? जब प्राइस गिरेगा। अब सोच आराम से, बिल्कुल, ये कैसी स्ट्रेटजी, सोचते थोड़ा सा। फिर मान लो डॉलर का प्राइस 150 हो गया, तो क्या सामने वाला एक्सरसाइज करेगा? नहीं। क्या मुझे प्रीमियम मिला है? हाँ सर। तो मुझे तो डॉलर 150 के हिसाब से खरीदना पड़ेगा ना। हेज कहाँ हुआ? अगर 160 हुआ तो 160 के हिसाब से खरीद, बस प्रीमियम की कमाई हुई है। ये कैसी हेज? और सर मान लो प्राइस कम हो गया, मान लो मार्केट में 140 हो गया, तो सामने वाला हमें बेच देगा, सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा। पुट का मतलब क्या होता है सर? पुट का मतलब होता है right to sell, dictionary meaning तो यही है।
बुक का मीनिंग राइट टू सेल, सामने वाला हमें बेचेगा, अगर रेट कम हुआ तो सामने वाला 145.20 के हिसाब से हमें बेचेगा और हमें तो खरीदना ही पड़ेगा। नो डाउट प्रीमियम मिला है तो हम माइनस कर। सवाल ये है, सवाल ये नहीं है डर किस बात का है सर, डर ये है कि बढ़ेगा, बढ़ेगा तो भैया 150 होगा तो कहाँ गया, पुट राइट करके कर क्या लोगे, प्रीमियम लेकर बैठोगे बस, कहाँ से रिस्क है जो हो रहा है। आईसीएआई कुछ नहीं बोलता, बोले देखो भैया पुट का मतलब है कि सामने वाले के पास राइट है कि वो आपको बेचेगा, आपको डॉलर ही खरीदना है ना तो आपको मिल जाएगा ना, प्राइस कम होगा तो, प्राइस कम होगा तो आप कम प्राइस में नहीं खरीद सकते, आपको इसी प्राइस में खरीदना पड़ेगा। खुशी बस इतनी है कि प्रीमियम मिलेगा। बेकार स्ट्रेटजी, ऐसे कैसे स्ट्रेटजी हो सकती है? इंस्टीट्यूट का दिल किया उठाकर डाल दिया, खत्म कर लो आप। चलो अब राइट टू सेल है तो सेल मतलब बैंक खरीदेगा, इस रेट से कंपैरिजन करना पड़ेगा। राइट टू सेल मतलब सर मतलब क्या है राइट टू सेल? मतलब अगर आप कह रहे हो कि आप कंपैरिजन कर रहे हो तो <clears throat> किस रेट से करेंगे? भाई मैं क्या करूँगा, अगर मैं, मुझे ध्यान से देखना पड़ेगा हमने पुट क्या किया है सर, पुट हमने राइट किया, यहाँ से पढ़ा रहा हूँ, एक बार पढ़ दो। हमने थ्री मंथ पुट राइट किया कितने में, 145.20। Expected spot price after three month 144.90। बस सवाल बस इतना, 144.90 क्यों ले, ये समझाने की। कॉल के लिए कॉल का मतलब क्या होता है और पुट का मतलब क्या होता है, दोनों के लिए प्राइस अलग अलग है। सर कॉल का मतलब होता है हम खरीदेंगे, ये सर पुट का मतलब होता है हम बेचेंगे, मतलब बैंक खरीदेगा। ये ये कॉल के लिए प्राइस है, ये पुट के लिए प्राइस है, ऐसा उन्होंने लिया है। ठीक है सर, ओके ठीक है। तो सर 144.90 हो गया तीन महीने बाद, जबकि रेट है स्ट्राइक प्राइस है वन फोर। क्या सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा? यस। अगर वो ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा तो हम इस रेट में नहीं खरीद पाए, फिर तो हमें इस रेट में खरीदना ही पड़ेगा 145.20। तो यहाँ 145.20 लिखा है। नो डाउट के बदले में हमको प्रीमियम मिल जाएगा। प्रीमियम आपको मालूम है स्ट्राइक प्राइस इंटू जो भी रेट हो। इससे मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ, और जो सहमत है वो भगवान भरोसे, मैं नहीं जानता कि क्या कॉन्सेप्ट है क्या लॉजिक है। इससे नहीं भाई, ये तो ठीक है, इससे मैं बिल्कुल सहमत।
देखो कुछ और तीसरी स्ट्रेटजी क्या है। तीसरा क्या बोल रहा है कि आप कॉल खरीदिए 146 का। सर कॉल खरीदेंगे तो हमको प्रीमियम देना पड़ेगा, और बोले पुट बेच दीजिए, मतलब प्रीमियम मिलेगा, नेट प्रीमियम निकाल लेंगे, उसका कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब जरा सोचे अगर प्राइस बढ़ा तो हम कॉल एक्सरसाइज कर लेंगे, हम 146 कम। अच्छा प्राइस बढ़ा मतलब आप इसकी बात करें 140, हाँ सर इससे तो ज़्यादा है, तो 146 में हम कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करें 45 पॉइंट। और सर, और सर, और सर 146, और सर प्राइस कम हो गया, कम हो गया तो सर सामने वाला पुट एक्सरसाइज करेगा। हाँ बात समझने की कोशिश करना, अब क्या चक्कर, आपको अब इससे कंपैरिजन करना, अब आराम से सोचना बेटे, अब कंपैरिजन करके। हमने कॉल खरीदा है 146, मतलब सर 146 से ऊपर जाएगा तो हम कॉल एक्सरसाइज करेंगे, जबकि रेट 145.05 ही हुआ तो कॉल लैप्स हो, कॉल लैप्स हो गया। तो सर फिर हम 146 का डॉलर नहीं खरीदेंगे, नहीं खरीदेंगे। सर 145.05 का खरीद सकते थे कि खरीद सकते थे हम, लेकिन पुट का भी तो देखना पड़ेगा। अब बात समझने की कोशिश, अगर पुट नहीं होता तो हम 145.05 के हिसाब से डॉलर खरीद सकते, पर पुट वाले की बात करो, यस पुट जो है हमारा तो ऑब्लिगेशन है, यस हमने पुट राइट किया है, पुट राइट किया मतलब सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा अगर 146 पॉइंट से कम होगा प्राइस, और 146 से कम हो गया वो ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, और वो तो हमें 146 के हिसाब से बेचेगा ही बेचेगा। बस इतनी सी बात। तो भाई पहले तो उन्होंने जो लिया ये नेट प्रीमियम हमें क्या मिल रहा है, सब प्रीमियम पेड हो रहा, प्रीमियम तो रिसीव हो रहा है प्रीमियम, ठीक है। मैंने कहा कि हम कॉल एक्सरसाइज नहीं करते पर सामने वाला तो पुट एक्सरसाइज करेगा और हमें 146 के हिसाब से खरीदना ही पड़ेगा, और लेस किया प्रीमियम तो ये आ गया। ठीक है, ठीक है, स्ट्रेटजी गलत नहीं है, ओके। और सर बढ़ता और भी बढ़ता तो हम कॉल एक्सरसाइज कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है सर।
ये स्ट्रेटजी तो समझ में आती, पर पूछा कौन सा बेस्ट है तो उसने लिखा कि प-, सिर्फ put option is best, selling put is the best. Selling put तो मुझे स्ट्रेटजी यहाँ समझ में ही नहीं। ओके, ये वाला तो थोड़ा ये समझ में भी आ गया, ये सही भी है यार। आपने सुनो एक्चुअल में किया क्या, ये थर्ड स्ट्रेटजी की मैं बात करूँ ना, थोड़ा सा खुल के बात करूँ सर, एग्जाम पास में प्लीज़ खुलकर बात मत करो, थोड़ा सा टाइम तो दे दो। अगर मैंने कॉल खरीदा है, मुझको मालूम है कि प्राइस बढ़ेगा तो मैं कॉल एक्सरसाइज करूँ, मुझे मालूम है अगर प्राइस 150 भी हो जाए तो भी समस्या नहीं है, मुझे डॉलर 146 का मिलेगा। सर अगर प्राइस कम हो गया तो मैं कम में खरीदूँगा कि मुझे कम में खरीदने की जरूरत नहीं, मुझे 146 से कम में नहीं खरीदना, और मैं जानता हूँ 146 से कम होगा, होना ही नहीं है, तो यार पुट राइट कर देते ना, प्रीमियम की रिकवरी तो होगी। ये सही है स्ट्रेटजी, बेहतरीन, मजा आ गया। इसका ये वाला कोई स्ट्रेटजी नहीं। ठीक है सर, टाइम पास नहीं करते, आगे चलते, बहुत समय ले अपने, मेरे ख्याल से कर लोगे। ओके सर, ये क्वेश्चन नंबर फोर ए करने की ज़रूरत नहीं है, रिपीट मत करना, मत करना, बुक में ऑलरेडी है। Sir question number T bill future, T bond future, T bond future conversion factor वाला करवाए हूँ। ये वाला क्वेश्चन कहाँ मिलेगा सर, कहाँ देखना है हमको? तो भैया ये वाला क्वेश्चन मैंने AFM अपडेट में डाल रखा होगा या फिर रेशो में, देख लेना, नाम लिख दिया है, हाँ नहीं AFM अपडेट में डाल रखा है, AFM ratio वाले टॉपिक में, और नाम लिखा T bond future, T bond future, conversion factor vector लेकर हम काम करते थे। ये वाले क्वेश्चन में बस एक दिक्कत है, रिपीट क्वेश्चन है बस। क्या है यार, देखो ना यार, डेट 13 तारीख हो गई है, तीन दिन, तीन दिन के बाद ऑटोमेटिक कैंसिलेशन, तीन दिन में ऑटोमेटिक कैंसिलेशन है। अब इन भाई साहब ने ये पुराना रूल्स था 15 दिन वाला, तो पुराना वाला क्वेश्चन उठाकर डाल दिया। बाकी तो क्वेश्चन में कुछ नहीं है, मैंने डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। ओके, तो नॉर्मल जैसे क्वेश्चन कर रहे थे, बस 10 दिन का इंटरेस्ट आएगा, आप करोगे तो इसको हो जाएगा, इसको नहीं भी करोगे तो भी चल जाएगा। ये वाला क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन कौन सा, बी, और ये है फाइव बी। देखिए क्या फाइव बी, आ, ऐसा नहीं है कि अगर इसको मैं नहीं भी समझाऊं तो हो जाएगा, बस थोड़ी सी वो माइनस वाली बात। देखो बीएसई सेंसेक्स दिया मतलब सर मार्केट दिया, स्टॉक are दिया और जेड दिया, बीटा निकालना तो बीटा कैसे निकालोगे भाई? Sir change in, uh, stock, stock में कितने का चेंज हो रहा है? एक पॉजिटिव 32 है और एक माइनस है, मतलब इन दोनों के बीच का चेंज कितना हो जाएगा? तो 32 प्लस 4, सर 36 का चेंज, और उधर 25 प्लस 4 तो 5 है, तो सर 30 का चेंज, और 18 प्लस 3 है 21। बीटा निकालना तो बीटा तो आपको आराम से मालूम है ना यार। सर बीटा हमको मालूम है क्या है, 36 बाय 30, और दूसरा बीटा क्या आएगा 21 बाय 30, हो गए खत्म। 36 बाय 30 चेंज इन स्टॉक रिटर्न, ऐसा क्वेश्चन सर किया है। एक आ गया 1.2 और 21 बाय 30 ये आ गया 0.7 बीटा। तो बीटा निकाला 1.2 आ गया और एक क्या आ गया 0.7 आ गया। अल्टरनेटिव मत करो, क्यों 2 साल का रिटर्न है तो हम ऐसे नहीं करते, कोवेरियंस वेरिएंस निकाल के जरूरत नहीं है। ओके सर बीटा निकल गया। आगे क्या बोला है, expected return on each stock if the likelihood of market achieving scenario 1। बोले ये सिनारियो 1 है, is thrice the likelihood of the market achieving scenario 2। वो कह रहा है भाई इस पे वेट देना 3 गुना और इस पे 1 गुना 1 टाइम, आराम से काम हो जाएगा। याद है ऐसे एक और क्वेश्चन है बुक में, उसमें इक्वल वेट बोला है, तो sir 32 into three M plus और 4 minus into 1 M plus M R C divided by 4, answer sir आ जाएगा 23। बस हो जाएगा अब तो, मेरे ख्याल से आगे मुझे नहीं करवाना। ये 23% आ जाएगा और ये आ जाएगा 12.75%। एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ मार्केट, तो ये भी यहाँ 3 और 1 करके यहाँ मार्केट का रिटर्न भी निकल जाएगा और सिक्योरिटी मार्केट लाइन भी आ जाएगी। समस्या मुझे अल्फा से था पहले भी, अल्फा से अभी भी है। वो अल्फा कौन सा वाला निकालता है, कैरेक्टरिस्टिक लाइन वाला, हालाँकि इस बार नहीं निकाला होगा, नहीं सर वैसे निकाला, कैरेक्टरिस्टिक लाइन लगा दिया है। और सर इससे पहले भी जो क्वेश्चन मैंने करवाए हूँ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में, उसमें भी सीएल को यूज किया अल्फा निकालने के लिए। इस क्वेश्चन रटना पड़ेगा। तो ये थियरी इग्नोर कर दे, थियरी पढ़ लेना। अम, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, ये हमारे ईवा का क्वेश्चन है और सेम क्वेश्चन है, ऑरेंज, एप्पल और मैंगो, पता नहीं क्या क्या नाम था, ये क्वेश्चन करवाया हूँ, रिपीट क्वेश्चन है, कट बिजनेस वैल्यूएशन का क्वेश्चन डाल दिया। ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, आखिरी क्वेश्चन। ओके, 8 मिनट से पहले पहले हमें ख़त्म करना, 1 घंटे से ज़्यादा क्या दोगे एक पेपर में।
ओके सर, आ, इस टाइप का question interest rate risk management में है, हालाँकि वो क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन में बहुत कुछ पूछ लिया। पढ़े कि एक बार question. Suppose a dealer bank quote for generic swap all in cost. All in cost का मतलब है सर कि जो आठ परसेंट और एट पॉइंट टू परसेंट है ना, ये सब कुछ है, इसमें कोई अलग से फिर कमीशन ऐड नहीं होगा। कई बार क्या होता है, जैसे एक रेट होता है उसमें और प्लस होता है ना स्वैप, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ऑल इन कॉस्ट मतलब सर ये फिक्स रेट है और ये कौन सा है, ये फ्लोटिंग रेट है। लाइबोर आठ और एट पॉइंट टू का मतलब क्या है, सुनो तो, सुनो, सुन लो, सुन लो, सुन लो। आठ और एट पॉइंट टू मान लो ये है राम, ये लाइबोर देगा, स्वैप का मतलब सुनो जरा, ये लाइबोर देगा तो बदले में दूसरी बैंक जो देगी ना, बैंक हमेशा कम ही देगी, तो वो अगर आपको इंटरेस्ट देगी तो वो कितना है, आठ परसेंट, मतलब लाइबोर बैंक को मिलेगा वो देगा आठ। अच्छा सर, लाइबोर गया, क्यों गया, क्या सोच रहे हो लाइबोर की वजह से? सर कम होगा तो हम सोच रहे हैं आठ परसेंट से भी कम होगा तो हम लाइबोर देंगे बदले में आठ ले लेंगे, ये मतलब है। और एट पॉइंट टू का मतलब क्या हो जाएगा सर, एट पॉइंट टू का मतलब होगा कि हम लाइबोर लेंगे और बदले में हमको देना है तो बैंक तो हमसे ज्यादा ही लेगा, एट पॉइंट टू, ठीक है, ओके। अब समझने की बात करो कि बाय स्वैप और सेल स्वैप क्या होता है। एक बात पक्की है कि बैंक इस रेट पर बेचता है, इस रेट पे खरीदता है, हम ये यूज हो। बैंक ने खरीद, हमने देखो, हमने ये यहाँ से, यहाँ से बात करो, बैंक ने खरीदा, रेट कौन सा एट पॉइंट टू, मतलब सर हम दे रहे हैं एट पॉइंट टू, तो इसका मतलब हमने स्वैप क्या किया होगा, बाय किया होगा। एट पॉइंट टू हम दे रहे हैं, बदले में हम लाइबोर ले रहे हैं, मतलब हमने स्वैप बाय किया है। और दूसरे से हमें क्या लग रहा है सर, हम दे रहे हैं एट पॉइंट टू और ले रहे हैं लाइबोर, मतलब सर लाइबोर में हमारा लॉन्ग पोजीशन है, मतलब बाय स्वैप, और जहाँ शॉर्ट पोजीशन है वहाँ सेल स्वैप। ओके, या फिर सिंपल सी बात है यार, आप देखो ना, बैंक बेचेगा और खरीदेगा। सर बैंक बेचेगा इस पे, मतलब बैंक जब आपसे लेगा तो एट पॉइंट टू लेगा, मतलब सर हम एट पॉइंट टू देंगे, यस, मतलब हमने बाई किया है, हाँ बैंक ने बेचा है, क्या स्वैप, इसको बोलते हैं बाई स्वैप और इसको बोलते हैं सेल स्वैप। जब हमको ज्यादा देना है तो हमने स्वैप बाई किया, जब हमको कम आ रहा तो हमने स्वैप। ओके।
नोशनल प्रिंसिपल है 1 million and the same is for a period of 3 years, reset after 6 month. तो बताइए कि डीलर का जो कोट कर रखा है वो क्या चीज़ है। तो इसमें पॉइंट नंबर 1 में उन्होंने लिखा है कि देखो कि ऑल इन कॉस्ट का मतलब है कि और कोई कमीशन वमीशन चार्ज नहीं करेगा। दूसरा उन्होंने लिखा कि इसमें एक रेट फ्लोटिंग होता है, एक रेट फिक्स होता है। ये जो है ये फ्लोटिंग है और ये फिक्स है। और ऑल इन कॉस्ट का मतलब इस पे कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करेगा, हालाँकि बैंक इन दोनों के बीच का डिफरेंस की कमाई कर रहा है। पहला क्वेश्चन कंप्लीटली थियोरेटिकल था, ये मतलब उन्होंने बताया। दूसरा, अगर फर्म बाई कर रहा है स्वैप तो नेचर ऑफ कैश फ्लो क्या होगा। बाई कर रहा है स्वैप, देखो ना मैंने कहा ना ये पॉइंट अलग है, ये वाला भी पॉइंट एग्जाम में नहीं आया था आज तक। अगर बाई कर रहा है स्वैप तो इसका मतलब हम देंगे, बैंक लेगा 8.2 और बदले में लाइबोर देगा। मतलब सर बैंक बेच रहा है लाइबोर और हम खरीद रहे हैं लाइबोर, हम खरीद रहे हैं फ्लोटिंग, ठीक है, ओके। और वैसे ही सेलिंग स्वैप का भी मतलब समझ जाओगे, इस डायग्राम से समझ जाओ। ये वाला पॉइंट पूछा है भाई साहब, ये वाला, बस एग्जाम में ये वाला 3 पॉइंट नया आ गया। Calculate the semi annual fix payment for the buyer of swap at the end of every 6 month. Buyer इसके हिसाब से 6 मंथ लाइबोर आएगा जाएगा 8.2%, तो पूछ क्या रहा है सेमी एनुअल फिक्स पेमेंट, बताइए कितना आएगा, तो निकाल लेते हैं। हाँ, 1 मिलियन मतलब 10 लाख, 10 लाख into eight point ten into six by twelve, sir ये आ गया 41,000 rupees fix payment. If the 6 month period from the effective date of swap to the 181 days, हाँ सर ये तो बढ़ा हुआ है, 5% लाइबोर है, तो बताइए क्या होगा 181 डेज और एक साल में कितना दिन लेना, 360 दिन लेना, तो निकाल सकते हैं हम तो, यस निकाल सकते हो। 10 लाख 5% तो 60, तो सर ये आ गया टू पच्चीस हजार वन थर्टी नाइन, पच्चीस वन थर्टी नाइन मतलब सर हमको जे-, देना पड़ेगा एक्स्ट्रा नेटिंग में, फोर्टी वन थाउजेंड माइनस पच्चीस हज़ार वन नेटिंग में हमको देना पड़ेगा पंद्रह हज़ार आठ सौ इक्यावन देना पड़ेगा।
ओके, बाकी थी वगैरह आप मैंने करवाया। Thank you so much. एक घंटे का टाइम हमारा इसमें चला गया। आ, एक तो भाई फॉरेक्स वाला क्वेश्चन देखना पड़ेगा आपको, इसके अलावा एक डेरिवेटिव वाला क्वेश्चन देखना पड़ेगा, और पहला जो क्वेश्चन है ना एपीटी वाला, तो उसको देखने का सेंस नहीं, वो तो कुछ भी कर रखा है। तीन क्वेश्चन देखना पड़ेगा, और ये चौथा भी मुझे ठीक ठाक लग रहा, बाई सेल स्वैप सेल, मतलब आपको इसमें से टोटल मिलाकर चार क्वेश्चन तो फॉरेक्स वाला क्वेश्चन हो गया, डेरिवेटिव डेरिवेटिव तो चलो याद हो गया, बाइनोमियल वो तो आता था, डेल्टा हेजिंग और बाइनोमियल तो बताया नहीं किसी ने कि कैसे करना है। तो बाइनोमियल वाला नहीं भी देखोगे तो फॉरेक्स वाला क्वेश्चन इसमें देखना है आपको, एक एपीटी वाला क्वेश्चन देख लेना और एक ये वाला देख लेना, इंटरेस्ट रेट रिस्क, अच्छा क्वेश्चन दिख रहा है। Thank you so much, bye bye.